दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बिहार के टॉप बड़ी न्यूज को देखेंगे। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से। बड़ी खबर में देखिए, होली के बाद लौटने वाले रेल यात्रियों के लिए खबर। मुजफ्फरपुर जंक्शन से तीन स्पेशल ट्रेनें चलेगी, दिल्ली गुजरात जाने में होगी सुविधा। जी हाँ, देखिए मुजफ्फरपुर समेत उत्तर बिहार में होली के बाद वापस लौटने वाले रेल यात्रियों के लिए अच्छी खबर है। रेलवे ने होली स्पेशल ट्रेनों का परिचालन करने का निर्णय लिया है। इसमें मुजफ्फरपुर जंक्शन से भी तीन ट्रेनें चलाई जाएगी। इन ट्रेनों का परिचालन नौ से चौबीस मार्च तक होगा। पूर्व मध्य रेलवे की ओर से सोमवार को इन ट्रेनों की सूची जारी की गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 9 और 16 मार्च को गाड़ी संख्या जीरो पाँच दो छः नौ मुजफ्फरपुर से बलसाड़ के लिए चलेगी। वहीं ट्रेन संख्या जीरो चार जीरो चार सेवन मुजफ्फरपुर और आनंद विहार के बीच 9 मार्च को होली स्पेशल ट्रेन चलेगी। वहीं 10 से 24 मार्च तक मुजफ्फरपुर से यशवंतपुर के लिए गाड़ी संख्या जीरो पाँच दो सात एक का परिचालन किया जाएगा। इसके अलावा मधुबनी से दरभंगा व समस्तीपुर होते वाया मुजफ्फरपुर, हाजीपुर, गोरखपुर के रास्ते जयनगर से आनंद विहार के लिए होली स्पेशल ट्रेन चलाई जाएगी। गाड़ी संख्या जीरो पाँच पाँच जीरो सात Jaynagar Anand Vihar one way special 10 March को जयनगर से रात 9 बजे खुलेगी। बड़ी खबर में देखिए, आईजीआईएमएस में एडमिट मरीजों को मिलेगी विशेष सुविधा, बेड तक पहुंचेगी दवाई, लगेगा कॉल सिस्टम। जी देखिए, पटना के आईजीआईएमएस में मरीजों के इलाज के लिए पहले से अधिक सुविधा मिलने वाली है। जांच और दवाई के लिए अब मरीजों को भटकना नहीं पड़ेगा। अब उन्हें बेड पर ही दवाई की सुविधा उपलब्ध होगी। जांच की प्रक्रिया पूरी तरीके से डिजिटल तरीके से होगी। वहीं अस्पताल के कर्मियों द्वारा ही मरीजों के बेड तक दवाएं पंद्रह से बीस मिनट में पहुंचाई जाएगी। इससे मरीजों को परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। उन्हें इलाज से जुड़ी भी सभी जानकारी आसानी से प्राप्त होगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अगर कोई मरीज इमरजेंसी वार्ड में एडमिट है तो उसे तुरंत किसी चीज की जरूरत पड़ती है तो इसके लिए कॉल सिस्टम की व्यवस्था की जा रही है। मरीजों के बेड के पास ही कॉल सिस्टम की व्यवस्था होगी, जिससे मरीज को कोई परेशानी होने पर सीधे सिस्टर को कॉल करेंगे और सिस्टर तुरंत उस कॉल का जवाब देगी। अगर अगले 15 से 20 मिनट में उस कॉल का जवाब सिस्टर की तरफ से नहीं मिलता है तो वह कॉल सीधे कंप्यूटराइज सिस्टम की मदद से सुपरिटेंडेंट के ऑफिस में फॉरवर्ड हो जाएगा। बड़ी खबर में देखिए, उपेंद्र कुशवाहा को वाई प्लस श्रेणी की सुरक्षा मिली, गृह मंत्रालय ने बढ़ाई सिक्योरिटी। जी देखिए, जदयू में बगावत करने के बाद पद व पार्टी से इस्तीफा देकर नई पार्टी बनाने वाले आरएलजेडी अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा की सुरक्षा अब केंद्र सरकार ने बढ़ा दी है। उपेंद्र कुशवाहा को गृह मंत्रालय ने वाई प्लस सिक्योरिटी दी है। केंद्रीय खुफिया विभाग की अनुशंसा पर उपेंद्र कुशवाहा की सुरक्षा को बढ़ाया गया है। उपेंद्र कुशवाहा इन दिनों विरासत बचाओ यात्रा पर निकले हैं। उन्होंने इस फैसले के लिए केंद्र सरकार को धन्यवाद दिया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हाल ही में गृह मंत्रालय की ओर से बिहार के पूर्व मंत्री व वीआईपी पार्टी के प्रमुख मुकेश सहनी को भी केंद्र की ओर से वाई प्लस की सुरक्षा दी गई थी।
बड़ी खबर में देखिए, बिहार में रफ्तार का कहर, 48 घंटे में सैंतालीस की मौत, 50 से अधिक घायल, इन जिलों में गई है लोगों की जान। जी हाँ देखिए, बिहार में पिछले 48 घंटे के अलग अलग सड़क हादसों में सैंतालीस लोगों की जान चली गई, वहीं 50 से अधिक लोग घायल हो गए। मुजफ्फरपुर समेत उत्तर बिहार के जिलों में अलग अलग हादसों में सत्ताईस लोगों की मौत हो गई। वहीं कोसी सीमांचल व पूर्वी बिहार के जिलों में पिछले दो दिनों में सड़क हादसों में 20 लोगों की मौत हो गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि दरभंगा में अलग अलग हादसों में 6 लोगों की मौत हुई है। वहीं पूर्वी चंपारण में भी अलग अलग हादसों में 9 लोगों की मौत हुई है। इसके अलावा कोसी सीमांचल व पूर्वी बिहार में सड़क हादसों में 20 लोगों की मौत हुई है। बड़ी खबर में देखिए, केंद्र से बिहार को 1807 करोड़ का गिफ्ट, यूपी से सिवान तक इकतालीस किलोमीटर सड़क की मंजूरी। जी हाँ देखिए, केंद्र सरकार ने दो बाईपास समेत राज्य के तीन बड़ी सड़क परियोजनाओं के लिए 1807 करोड़ रुपए मंजूर कर दिया है। इसमें बिहार से गुजरने वाले राम जानकी मार्ग अररिया जिला में रानीगंज बाईपास और वैशाली जिला में जंदाहा बाईपास का निर्माण शामिल है। राम जानकी मार्ग के तहत बिहार में प्रवेश करने वाले उत्तर प्रदेश के मेहरौना घाट से बिहार में सिवान तक इकतालीस किलोमीटर एनएच निर्माण के लिए सोलह सौ इकसठ दशमलव पच्चीस करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए हैं। इस हिस्से में निर्माण की स्वीकृति मिलने के बाद अब इसकी निविदा जारी करने की कवायद शुरू हो गई है। बड़े खबर में देखिए, पटना में तेजी से बन रहा है डबल डेकर फ्लाईओवर, जल्द शुरू होगा कारगिल चौक से कुल्हड़िया कॉम्प्लेक्स के बीच निर्माण। जी देखिए, पटना के कारगिल चौक से एनआईटी के बीच बनने वाले डबल डेकर फ्लाईओवर में कारगिल चौक से कुल्हड़िया कॉम्प्लेक्स के बीच 15 मार्च के बाद निर्माण काम शुरू होगा। निर्माण के दौरान किसी तरह की बाधा नहीं हो, इसके लिए कारगिल चौक से कुल्हड़िया कॉम्प्लेक्स के बीच बीच सड़क में बैरिकेडिंग की जाएगी। बैरिकेडिंग का काम जल्दी शुरू हो जाएगा। सूत्र ने बताया कि निर्माण काम को लेकर ट्रैफिक व्यवस्था स्मूथ रखने के लिए ट्रैफिक पुलिस पदाधिकारियों के साथ मिलकर निर्णय लेगी। बड़े खबर में देखिए, चार रुपये किलो भी कोई आलू खरीदने को तैयार नहीं, गुस्साई किसानों ने सड़क पर फेंक दिया आलू, सरकार के खिलाफ किया प्रदर्शन। जहाँ देखिए, बेगूसराय के किसान इन दिनों काफी परेशान है, इन्हें अपनी फसल का लागत मूल्य भी नसीब नहीं हो पा रहा है। आलम यह कि चार रुपये किलो भी कोई आलू खरीदने को तैयार नहीं है। इसी बात से गुस्साई किसानों ने सड़क पर आलू फेंक दिया और सरकार के खिलाफ जमकर विरोध प्रदर्शन किया। किसान एमएसपी की मांग कर रहे हैं। किसानों का कहना था कि यदि उनकी समस्याओं पर विचार नहीं किया गया तो आने वाले समय में आंदोलन और तेज होगा। किसान इस बात को लेकर परेशान है कि उन्हें ना तो आलू का उचित दाम मिल रहा है और ना ही आलू रखने के लिए कोल्ड स्टोरेज में जगह मिल रहा है। आपको बता दें कि बचवाड़ा किराने एक पंचायत किसानों ने जमटिया डाला चौक के पास एनएच अट्ठाईस पर आलू से भरे ट्रैक्टर लेकर पहुंचे और बोरी में भरे आलू को बीच सड़क पर फेंक दिया। आलू को रौंद कर कई वाहने गुजर गई, पूरा आलू सड़क पर बर्बाद हो गया। इस दौरान किसान भी सड़क पर बैठ गए और सरकार के खिलाफ प्रदर्शन करने लगे। किसानों ने इस दौरान केंद्र और राज्य सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की और एमएसपी की मांग सरकार से की है।
बड़ी खबर में देखिए, बॉलीवुड अभिनेता सतीश कौशिक का निधन। जहाँ देखिए, बॉलीवुड से खबर है, जहाँ जाने माने एक्टर और डायरेक्टर सतीश कौशिक का गुरुवार को निधन हो गया। उनके काफी करीबी दोस्त अनुपम खेर ने इसकी जानकारी देते हुए लिखा कि 45 साल की दोस्ती पर आज पूर्ण विराम लग गया। सतीश के बिना जिंदगी फिर कभी पहले की तरह नहीं रहेगी। सतीश कौशिक ने सड़सठ साल की उम्र में दुनिया को अलविदा कह दिया है। बड़े घर में देखिए, गंगा पाथवे पर एक अप्रैल से दौड़ेंगे ऑटो, जाम की समस्या से मिलेगा निजात। जहाँ देखिए, गांधी मैदान से गंगा पाथवे होते हुए दीघा, सोनपुर और हाजीपुर स्टेशन तक अप्रैल माह से ऑटो का परिचालन किया जाएगा। ऑटो रिक्शा चालक संघ ने इस नए मार्ग पर ऑटो सेवा शुरू करने का फैसला किया है। इसका सबसे अधिक लाभ दीघा, गांधी मैदान, राजापुर पुल, बोरिंग रोड, पाटलिपुत्र कॉलोनी सहित अशोक राजपथ के सटे बसे कॉलोनी मोहल्ले में रहने वाले लोगों को मिलेगा। अब लोगों को सोनपुर और हाजीपुर आने जाने के लिए स्टेशन गोलंबर जाकर ऑटो पकड़ने से मुक्ति मिलेगी। लोगों को अब गांधी मैदान या दीघा से ही ऑटो मिल जाएगा। इतना ही नहीं, लोगों को मरीन ड्राइव पर आने जाने के लिए भी ऑटो मिलेगा। प्रीपेड और शेयरिंग भाड़ा दोनों चलेगा। यह निर्णय शहर में सार्वजनिक परिवहन प्रणाली में सुधार लाने, सुचारू वाहनों की आवाजाही और तेज गतिशीलता सुनिश्चित करने के साथ साथ मौजूदा मार्गों पर यातायात दबाव को कम करने के लिए लिया गया है। बड़े खबर में देखिए, नागालैंड में विधायक ने बिना पूछे बीजेपी गठबंधन को दिया समर्थन। जेडीयू ने नागालैंड स्टेट कमेटी को किया भंग, राज्य में विपक्ष समाप्त। जी देखिए, होली खत्म होते ही देश और राज्य की सियासत तेज हो गई है। जदयू नागालैंड कमेटी को भंग कर दिया गया है। जदयू केंद्रीय कमेटी ने अनुशासनात्मक कार्रवाई करते हुए यह फैसला लिया है। दरअसल नागालैंड जदयू प्रदेश कमेटी ने बिना केंद्रीय नेतृत्व से सहमति लिए हुए ही भाजपा गठबंधन वाली सरकार को समर्थन दे दिया है। आपको बता दें कि नागालैंड में जदयू ने मात्र एक ही सीट जीती थी, अब वह भी भाजपा के समर्थन वाली सरकार में चली गई है। इसे देखते हुए नॉर्थ ईस्ट के प्रभारी अफाक अहमद खान ने पूरे जदयू कमेटी को भंग कर दिया है। अब नए सिरे से वह कमेटी बनाई जाएगी। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में घर बनाना होगा महंगा, ईंट के बढ़ेंगे दाम, सरकार टैक्स वसूलेगी, जो नहीं देंगे वो बंद होंगे, ईंट भी होगी जब्त। जी देखिए, बिहार में जल्द ही घर बनाना महंगा होने वाला है। राज्य में ईंट के दाम बढ़ने वाले हैं। नीतीश सरकार ने टैक्स नहीं चुकाने वाले ईंट भट्टों के खिलाफ कार्रवाई का मन बना लिया है। उन्होंने एक सप्ताह की मोहलत देते हुए अंतिम चेतावनी दी गई है। इस अवधि में अगर वे टैक्स का भुगतान नहीं करते हैं तो ईंट भट्टे को बंद कर दिया जाएगा। यही नहीं, उनकी तमाम ईंटों को भी जब्त कर लिया जाएगा। इसका सीधा असर आम जनता पर पड़ सकता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब तक राज्य भर में बड़ी संख्या में संचालित ईंट भट्टे टैक्स नहीं चुकाते हैं। ऐसे भट्टे संचालकों पर सरकार सख्ती करने जा रही है। इसके बाद संचालकों को ईंटों पर टैक्स हर हाल में चुकाना पड़ेगा। इसका सीधा असर ग्राहकों पर पड़ेगा। ईंट भट्टा संचालक टैक्स की राशि ग्राहकों से वसूलेंगे। ऐसे में घर बनाने की लागत और महंगी हो जाएगी।
में देखिए बिहार के सभी शहरों में किचन तक पाइप से होगी गैस की सप्लाई, जाने कब से पूरे होंगे प्रोजेक्ट। जी हाँ देखिए बिहार के सभी शहरों में किचन तक पाइप से गैस की सप्लाई की योजना पर काम चल रहा है। अभी बिहार के ऐसी आठ परियोजना पर काम हो रहा है। अगले पाँच से सात साल में बिहार के सभी शहरों में पाइपलाइन से रसोई गैस की आपूर्ति करने का लक्ष्य रखा गया है। लेकिन बिहार में चल रही कई परियोजना समय से नहीं चल रही है। 2024 तक पूरी हो जाने वाली परियोजनाएं अब 2028 तक पूरी होने की बात कही जा रही है। खबर में देखिए बिहार में अब आना जाना होगा और आसान, 80 नए रूटों पर चलेगी बसें। जी हाँ देखिए बिहार में विभिन्न शहरों और कस्बों से आवागमन और आसान होने वाला है। राज्य भर में 80 नए मार्गों पर अब बसों का परिचालन हो सकेगा। इन मार्गों का निर्धारण करके इसकी अधिसूचना परिवहन विभाग ने जारी कर दी है। तय मार्ग पर परिचालन के लिए बसों को परमिट जारी होगा। जिलों की मांग और लोगों की सुविधाओं को देखते हुए राज्य सरकार ने यह निर्णय लिया है। कर में देखिए एनएच पर 10 फीसदी तक बढ़ेगी टोल दरें। जब देखिए एक्सप्रेसवे और नेशनल हाईवे पर सफर महंगा किए जाने की तैयारी है। आगामी पहली अप्रैल से national highway authority of India की तरफ से टोल दरों को बढ़ाया जाएगा। इस बार पाँच से दस फीसदी तक टोल दरों में इजाफा हो सकता है। वहीं टोल दरें बढ़ाने के लिए एनएचआई की परियोजना क्रियान्वयन इकाई काम कर रही है। 25 मार्च तक सभी पीआईओ से संशोधित टोल दरों का प्रस्ताव भेज दिया जाएगा, जिन्हें सड़क परिवहन मंत्रालय की मंजूरी के बाद लागू किया जाएगा। कार एवं हल्के वाहनों के लिए टोल दरें पाँच फीसदी बढ़ेगी और भारी वाहन के लिए दस फीसदी तक बढ़ने की संभावना है। बड़ी खबर में देखिए राज्य में नवोदय के तर्ज पर खुलेंगे अति पिछड़ा कन्या विद्यालय। जी देखिए सूबे के सभी जिलों में नवोदय विद्यालय के तर्ज पर पिछड़ा अति पिछड़ा कन्या आवासीय विद्यालय खुलेंगे। यही नहीं उनमें तमाम सुविधाएं नवोदय विद्यालय जैसे ही होगी। नामांकन से लेकर पढ़ाई और आवास की सुविधा नवोदय विद्यालय के पैटर्न पर होगी। अति पिछड़ा कल्याण विभाग ने इस संबंध में व्यापक कार्ययोजना बनाई है। विभाग की योजना है कि सुदूर इलाकों की पिछड़ा अति पिछड़ा वर्ग की छात्राओं को अध्ययन के लिए राष्ट्रीय मानक के अनुरूप विद्यालय उनके जिले में स्थापित हो ताकि उन्हें पढ़ाई में किसी तरह की परेशानी न हो। आपको बता दें कि इस समय ग्यारह जिलों में बारह अन्य पिछड़ा वर्ग कन्या आवासीय विद्यालय स्थापित किए गए हैं। वहीं पिछले दिनों सात जिलों में अति पिछड़ा पिछड़ा कन्या आवासीय विद्यालय के भवन निर्माण की योजना को कैबिनेट ने मंजूरी दी है। इन जिलों में शीघ्र ही विद्यालय निर्माण की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। नए विद्यालय के बाद सूबे में अठारह जिलों में पिछड़ा अति पिछड़ा कन्या आवासीय विद्यालय हो जाएंगे। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।